अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क। मेरा नाम अनुराग गुप्ता है और आज हम बात करने वाले हैं टूलकिट मामले की। किसानों के प्रदर्शन से जुड़ी टूलकिट सोशल मीडिया पर साझा करने में संलिप्तता के आरोप में जलवायु कार्यकर्ता दिशा रवि को पुलिस ने गिरफ्तार किया था। वहीं निकिता जैकब के खिलाफ गैर जमानती वॉरंट जारी हुआ है। इसी मामले को लेकर दिल्ली पुलिस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें आरोप लगाया गया है कि जलवायु कार्यकर्ता दिशा रवि ने निकिता जैकब और शांतनु के साथ मिलकर किसानों के विरोध प्रदर्शन से संबंधित टूलकिट दस्तावेज बनाया और सोशल मीडिया पर साझा किया। पुलिस ने दावा किया था कि बेंगलुरु से शनिवार को गिरफ्तार की गई दिशा ने टेलीग्राम ऐप के माध्यम से जलवायु परिवर्तन कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग को टूलकिट भेजी थी। टूलकिट में ट्विटर से जरिए किसी अभियान को ट्रेंड कराने से संबंधित दिशा निर्देश और सामग्री होती है। संयुक्त पुलिस आयुक्त साइबर प्रेमनाथ ने बताया कि दिशा ने टूलकिट फैलाने के लिए बनाए गए एक व्हाट्सएप समूह को हटा दिया था। इस दौरान दिल्ली पुलिस ने खालिस्तानी कनेक्शन की भी बात कही। दिल्ली पुलिस ने दावा किया कि निकिता और शांतनु ने खालिस्तानी समर्थक समूह पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन द्वारा ऑनलाइन जूम ऐप के माध्यम से आयोजित एक बैठक में भाग लिया और कहा कि जैकब भी टूलकिट दस्तावेज बनाने वालों में से एक थी। उन्होंने कहा कि दिशा, शांतनु और निकिता ने टूलकिट का निर्माण और संपादन किया। दिशा ने टेलीग्राम ऐप के माध्यम से ग्रेटा थनबर्ग को टूलकिट भेजी। दिशा ने उस व्हाट्सएप समूह को हटा दिया जो उसमें टूलकिट को प्रचारित करने के लिए बनाया था। दिशा की गिरफ्तारी के दौरान विधिवत प्रक्रिया का पालन किया गया। सुनिए दिल्ली पुलिस ने क्या कुछ कहा।
During the investigation, many screenshots of the toolkit document available on open source were investigated. As soon the investigation was able to fetch enough information, a search warrant was obtained from the Honorable Court on 9th February 21 against one Nikita Jacob, one of the editors of the toolkit Google document. A team headed by the IO of the case reached Mumbai and conducted searches at her house on 11th uh, February 21. After due intimation to the Mumbai police, and two laptops and one iPhone was found, and during the search, several incriminating information was retrieved. A woman named Puneet, who is based in Canada, connected these people to the pro-Khalistani Poetic Justice Foundation and through them created the toolkit Google document titled Global Farmer Strike and Global Day of Action 26th January. On 11th January, Nikita and Shantanu I repeat, on 11th January, Nikita and Shantanu attended a Zoom meeting organized by Poetic Justice Foundation in which the modalities of the Global Day of Action were worked out. Based on the course of action decided in the Zoom meeting, Nikita, Shantanu, Disha and others collaborated to, uh, towards the draft of the uh, toolkit.
गणतंत्र दिवस पर ट्रैक्टर रैली के दौरान हुई हिंसा के एवज में टूल किट का क्या रोल था, इसकी जांच दिल्ली पुलिस की साइबर ब्रांच कर रही है। बता दें कि किसान आंदोलन के समर्थन में अंतर्राष्ट्रीय पॉप सिंगर रिहाना ने ट्वीट किया था, जिसके बाद स्वीडन की जलवायु कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग समेत कई अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों ने किसानों के प्रति अपना समर्थन जताया था, जिस पर विदेश मंत्रालय ने सख्त आपत्ति दर्ज कराते हुए बयान जारी किया था। इसी क्रम में ग्रेटा थनबर्ग ने टूल किट के बारे में ट्वीट की कर जानकारी दी थी, जिसके बाद यह मामला गर्मा गया और अब टूल किट मामले में संलिप्तता के आधार पर दिल्ली की साइबर पुलिस गिरफ्तारियां कर रही है और सच्चाई तलाशने में जुटी हुई है। वहीं इस मामले को लेकर भाजपा और विपक्षी दलों के बीच में वाकयुद्ध शुरू हो गया है। विपक्षी दलों में कांग्रेस समेत कई अन्य दल शामिल हैं। विपक्ष ने 21 वर्षीय दिशा की गिरफ्तारी को लेकर लोकतंत्र पर हमला करार दिया और कहा कि भारत की आवाज को दबाया नहीं जा सकता। तो भाजपा ने पुलिस की कार्रवाई का बचाव किया और कहा कि अपराध तो अपराध है, जिसका उम्र से कोई लेना देना नहीं है। दरअसल कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने दिशा की गिरफ्तारी से जुड़ी खबर साझा करते हुए एक ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि बोल की लब आजाद है तेरे, बोल की सच जिंदा है अब तक, वो डरे हैं देश नहीं, भारत खामोश नहीं होने वाला है। जबकि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि 21 साल की दिशा रवि की गिरफ्तारी लोकतंत्र पर अप्रत्याशित हमला है, हमारे किसानों का समर्थन करना अपराध नहीं है। अब विपक्ष की तरफ से लगातार हमले होते देख भाजपा कहां चुप रहने वाली थी। ऐसे में भाजपा नेता गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि अगर आयु आधार है तो फिर परमवीर चक्र से नवाजे गए सेकेंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल 21 साल की उम्र में शहीद हुए। मैं किस पर गर्व करूं? टूलकिट के रूप में दुष्प्रचार फैलाने वालों पर तो गर्व नहीं करूंगा।